भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद बावन, ऑप्शन बी अनुच्छेद चौवन, ऑप्शन सी अनुच्छेद पचपन, ऑप्शन डी अनुच्छेद संतावन। तो याद रखेंगे आंसर हो जाएगा अनुच्छेद संतावन। ठीक है, भारत का राष्ट्रपति एक से अधिक बार निर्वाचित हो सकते हैं क्योंकि संविधान में ऐसा कोई उपबंध नहीं है कि राष्ट्रपति के पुनर्निर्वाचन पर प्रश्न चिन्ह लगाया जा सके। तो अनुच्छेद संतावन के तहत राष्ट्रपति के पुनः निर्वाचन की योग्यता बताई गई है। तो याद रखेंगे राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है अनुच्छेद संतावन, आंसर ऑप्शन नंबर डी। जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? आंसर करेंगे जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? Option A Fakhruddin Ali Ahmed, option B N Sanjiva Reddy, option C Giani Zail Singh, option D R Venkataraman. तो आपका सही आंसर क्या होगा? आंसर करेंगे एन संजीव रेड्डी, नीलम संजीव रेड्डी। याद रखेंगे जनता पार्टी के शासनकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? एन एन संजीव रेड्डी यानी नीलम संजीव रेड्डी। आपको पता होगा जनता पार्टी की सरकार आई थी 1977 ईस्वी में, है ना। तो 1977 ईस्वी में जनता पार्टी की सरकार आई थी और जनता पार्टी की तरफ से मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री थे, आपको पता होगा, है ना। तो याद रखना है जनता पार्टी के शासनकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? एन संजीव रेड्डी, नीलम संजीव रेड्डी। और प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई। चलिए अगला सवाल देखते हैं। जनता पार्टी की तरफ से प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई, याद रखिएगा। Answer option number B. Bharat के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल पूरा हो पूरा करने से पूर्व हो गई थी? यानी कौन से ऐसे राष्ट्रपति हैं जिनकी मृत्यु कार्यकाल पूरा होने से पूर्व ही हो गई थी? Option A Rajendra Prasad, option B S Radhakrishnan, option C Zakir Hussain, option D V V Giri. तो आपका सही आंसर क्या होगा? डॉक्टर जाकिर हुसैन। ठीक है, तो याद रखना है कौन से ऐसे राष्ट्रपति थे जिनकी मृत्यु कार्यकाल पूरा होने से पहले हो गया था? वी वी गिरी। आंसर होगा आंसर होगा डॉक्टर जाकिर हुसैन। माफी चाहेंगे, आंसर क्या होगा? डॉक्टर जाकिर हुसैन। और डॉक्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु के बाद वी वी गिरी कार्यवाहक राष्ट्रपति बने थे। ठीक है, तो इनका मृत्यु जो है समय से पहले हो गया था, उसके बाद कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाए गए थे वी वी गिरी। समझ में आया? तो यहाँ पे ये भी चीज़ याद रखना है। ठीक है, तो अगर आपसे पूछे भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल पूरा होने से पूर्व हो गई थी, तो याद रखना है डॉक्टर जाकिर हुसैन। डॉक्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु कार्यकाल पूर्ण होने से पहले हो गई थी, उसके बाद वीवी गिरी को कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया था, याद रखेंगे उन्नीस सौ उनहत्तर में। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
भारतीय संघ के प्रतिरक्षा बलों का सर्वोच्च समादेश निम्नलिखित में से किसमें निहित होता है? ऑप्शन ए थल सेनाध्यक्ष, ऑप्शन बी राष्ट्रपति, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री, ऑप्शन डी तीनों सेनाध्यक्ष। तो आंसर करेंगे भारतीय संघ के प्रतिरक्षा बलों का सर्वोच्च समादेश निम्नलिखित में से किसमें निहित होता है? तो राष्ट्रपति में निहित होता है। तो याद रखेंगे भारतीय संघ के प्रतिरक्षा बलों का सर्वोच्च समादेश राष्ट्रपति में निहित होता है। Answer option B. Bharat का राष्ट्रपति किनकी नियुक्ति नहीं करता है? आंसर करेंगे निम्नलिखित में से भारत का राष्ट्रपति किनकी नियुक्ति नहीं करता है? ऑप्शन ए उपराष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी मुख्य निर्वाचन आयुक्त, ऑप्शन डी राज्यपाल। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखना है राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की नियुक्ति नहीं करता है। राष्ट्रपति जो है किसकी नियुक्ति नहीं करता है? तो राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की नियुक्ति नहीं करते हैं। बाकी आपको पता होगा प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होता है, महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा, ठीक है, वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है। तो याद रखना है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, लेकिन उपराष्ट्रपति की नियुक्ति प्रधान उपराष्ट्रपति की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है। आंसर ऑप्शन ए याद रखेंगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है? ऑप्शन ए भारत का महान्यायवादी, ऑप्शन बी नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, ऑप्शन सी एक राज्य का राज्यपाल, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो राष्ट्रपति के द्वारा किनकी नियुक्ति की जाती है? तो आप जानते हैं महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। इसका मतलब हो जाएगा ऑल सभी। आंसर क्या हो जाएगा? सभी। तो याद रखना है इनमें से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो याद रखना है प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा, महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा, मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा, वित्त आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा, राज्यपाल और उपराज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा याद रखेंगे। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है। तो यहाँ हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर डी। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर करें, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे। केंद्रीय मंत्रिमंडल के मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? Who appoints the ministers of the union cabinet? केंद्रीय मंत्रिमंडल के मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? प्रधानमंत्री के सलाह पर राष्ट्रपति। याद रखेंगे केंद्रीय मंत्रिमंडल के मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल के मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री के सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ऑप्शन सी।
निम्न में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं होती है? ठीक है, किसका नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं होता है? ऑप्शन ए लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन बी भारत के, ऑप्शन बी में कुछ होगा, भारत के महान्यायवादी लिख देते हैं, महान्यायवादी, महान्यायवादी, और ऑप्शन सी में है सेना प्रमुख, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको पूछा है इनमें से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं होती है, तो याद रखना है कि लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा नहीं होती है। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो याद रखना है लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा नहीं होती है, आंसर ऑप्शन ए। तो क्लास को फटाफट शेयर कीजिएगा। भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक निम्नलिखित में से कौन अपने पद पर रह सकता है? तो इनमें से कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो राष्ट्रपति की मर्जी तक अपने पद पर रह सकता है, यानी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है? ऑप्शन ए सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, ऑप्शन बी चुनाव आयुक्त, ऑप्शन सी राज्यपाल, ऑप्शन डी लोकसभा अध्यक्ष। तो सही आंसर क्या होगा? राज्यपाल। आप जानते हैं राज्यपाल जो है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर धारण पद धारण करता है, यानी राष्ट्रपति की मर्जी से अपने पद पर रह सकता है कौन? राज्यपाल। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राज्यपाल। तो इस सवाल को जरूर याद रखिएगा, पूछता है एग्जाम में। तो आपको याद क्या रखना है कि राष्ट्रपति की मर्जी तक अपने पद पर रह सकता है राज्यपाल। राज्यपाल राज्यपाल जो होते हैं वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। ठीक है, और राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। तो याद रखना है अनुच्छेद 155 के अंतर्गत राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है। ठीक है, अनुच्छेद 155 के अंतर्गत राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। केंद्र में जिस तरह से राष्ट्र का प्रमुख राष्ट्रपति होता है तथा शासन का प्रमुख प्रधानमंत्री होता है, उसी तरह राज्यों में राज्य के प्रमुख राज्यपाल तथा शासन के प्रमुख मुख्यमंत्री होते हैं, याद रखेंगे। ठीक है, और राज्यपाल बनने के लिए मिनिमम 35 वर्ष की आयु होनी चाहिए। अनुच्छेद 156 में लिखा गया है कि राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। ठीक है, तो याद रखना है अनुच्छेद 156 के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। सामान्यतया राज्यपाल का कार्यकाल 5 वर्ष होता है, यह भी आप याद रखेंगे। तो भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक अपने पद पर रह सकता है, ऑप्शन सी गवर्नर राज्यपाल। निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रपति नियुक्त नहीं करता है? तो आपको बताना इनमें से किसे राष्ट्रपति नियुक्त नहीं करता है। ऑप्शन ए वित्त आयोग, ऑप्शन बी योजना आयोग, ऑप्शन सी राजकीय भाषा आयोग, ऑप्शन डी संघ लोक सेवा आयोग। तो सही आंसर क्या होगा? योजना आयोग। तो राष्ट्रपति नियुक्त नहीं कर सकता है योजना आयोग, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, योजना आयोग अभी जो है योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग आ गया है, याद रखना है। वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है? तो आपको बताना है वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है। ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी वित्त मंत्री, ऑप्शन सी भारत के राष्ट्रपति, ऑप्शन डी किसी का भी नहीं। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रपति। तो वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है? तो याद रखना है वित्त बिल के लिए राष्ट्रपति की स्वीकृति आवश्यक है, ऑप्शन नंबर सी।
किसी भी अभियुक्त की फांसी की सजा को बदलने या कम करने का अधिकार किसे दिया गया है? तो आप जानते हैं अनुच्छेद बहत्तर के तहत, आप जानते हैं कि आर्टिकल 72 के तहत राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति दी गई है और अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति किसी अभियुक्त की फांसी की सजा को बदलने या कम करने का अधिकार रखता है। तो अनुच्छेद बहत्तर में राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति दी गई है। आंसर ऑप्शन नंबर ए। राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा और राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है? तो राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा और राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है? तो चौदह आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए चौदह याद रखना है। लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों का मनोनयन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है और राज्यसभा में याद रखना है बारह सदस्यों का मनोनयन किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। तो बारह प्लस दो हो जाएगा चौदह। लेकिन आपको ये भी याद रखना है कि आपको याद रखना है कि लोकसभा में जो दो आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों का मनोनयन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता था, यह अब खत्म कर दिया गया है। ठीक है, तो इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा। लेकिन ये अगर पुराना क्वेश्चन में पूछता है तो इस तरह पूछेगा कि राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा और राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की कुल संख्या, तो दो लोकसभा से और बारह आपका राज्यसभा से, टोटल हो जाएगा चौदह। लेकिन अभी आपको याद रखना है जो आंग्ल भारतीय समुदाय, दो आंग्ल भारतीय समुदाय का जो लोकसभा में मनोनयन राष्ट्रपति करते थे, ये अब खत्म कर दिया गया है, ये अब समाप्त कर दिया गया है। इस चीज़ को भी आप याद रखेंगे। ठीक है, चलिए, तो आंसर याद रखना ऑप्शन नंबर ए। भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त नहीं है कि वह क्षमा प्रदान करे, ऑप्शन बी न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए, ऑप्शन सी आपातकाल की घोषणा करे, ऑप्शन डी अध्यादेश जारी करे। तो राष्ट्रपति को कौन सा अधिकार नहीं है यह बताना है। तो क्षमादान प्रदान करने का अधिकार है राष्ट्रपति के पास, आपातकाल की घोषणा करने का अधिकार है, अध्यादेश जारी करने का अधिकार है, लेकिन न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने का अधिकार नहीं है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त नहीं है कि वह न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला सवाल देखते हैं। किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसका है? यानी कानून से संबंधित किसी प्रश्न पर सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को है। तो आप जानते हैं कि राष्ट्रपति जरूरत पड़ने पर सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है आर्टिकल 143 के अनुसार। पढ़े होंगे आप लोग कि राष्ट्रपति जरूरत पड़ने पर सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है, अनुच्छेद 143 के अनुसार याद रखना है। ठीक है, आंसर ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला सवाल देखते हैं। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को सुप्रीम कोर्ट से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? तो राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है अनुच्छेद 143, आंसर ऑप्शन नंबर सी। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर करें, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे।
संसद के सदनों को बुलाने की शक्ति किसके पास है? ठीक है, संसद के सदनों को बुलाने की शक्ति किसके पास है? तो याद रखना राष्ट्रपति के पास। संसद के सदनों को बुलाने की शक्ति राष्ट्रपति के पास है, ऑप्शन नंबर ए। राष्ट्रपति को कौन सहायता एवं मंत्रणा देता है? तो आंसर करेंगे राष्ट्रपति की कौन सहायता करता है और कौन एडवाइस देता है? ऑप्शन ए उपराष्ट्रपति, ऑप्शन बी राज्यपाल, ऑप्शन सी मुख्यमंत्री, ऑप्शन डी संघीय मंत्रिपरिषद। तो राष्ट्रपति को कौन सहायता और मंत्रणा देता है? तो यहाँ आंसर क्या होगा? यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, संघीय मंत्रिपरिषद। ठीक है, तो याद रखना राष्ट्रपति को कौन सहायता और मंत्रणा देता है? तो संघीय मंत्रिपरिषद, ऑप्शन नंबर डी। भारत के राष्ट्रपति ने आर्थिक संकट की घोषणा कब की थी? ऑप्शन ए उन्नीस सौ बासठ में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकहत्तर में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचहत्तर में, ऑप्शन डी कभी नहीं। तो when did the president of India announce the economic crisis? तो एक भी बार नहीं। आप जानते हैं वित्तीय आपातकाल का प्रावधान है 360 में। आपको पता होगा वित्तीय आपातकाल का प्रावधान जो है आर्टिकल 360 में वित्तीय आपातकाल का प्रावधान है अनुच्छेद 360 में। और भारत में अब तक वित्तीय आपातकाल एक भी बार नहीं लगा है, तो याद रखना है वित्तीय आपातकाल का प्रावधान अनुच्छेद 360 में है। भारत में वित्तीय आपातकाल कभी भी नहीं लगा है। तो भारत के राष्ट्रपति ने आर्थिक संकट की घोषणा कब की? तो कभी भी नहीं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, तो वित्तीय आपातकाल का प्रावधान अनुच्छेद 360, एक भी बार वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है, याद रखेंगे। तो सेशन को फटाफट एक बार शेयर कीजिएगा। विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? तो आंसर करेंगे विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंड-, प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? तो आपका सही आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति। याद रखना है विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, ऑप्शन सी। भारत के निम्नलिखित में से किस मुख्य न्यायाधीश ने कुछ समय तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, कौन से ऐसे मुख्य न्यायाधीश हैं जिसने कुछ समय के लिए भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया, यानी कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम किया? Option A Rajendra Gadkar, option B H Kania Hiralal Kania, option C P N Bhagwati, option D M Hidayatullah. तो आप जानते हैं एम हिदायतुल्ला ने कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम किया है, तो आंसर क्या हो जाएगा? Option D. तो मुख्य न्यायाधीश जिसने भारत के कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम किया, एम हिदायतुल्ला, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति का कार्य नहीं है? ऑप्शन ए लोकसभा का सत्र बुलाना, ऑप्शन बी लोकसभा का विघटन करना, ऑप्शन सी लोकसभा का सत्रावसान करना, ऑप्शन डी किसी सत्र के अंतर्गत लोकसभा की बैठक आहूत करना। तो आपको बताना इनमें से कौन राष्ट्रपति का काम नहीं है।
ठीक है, तो यहां आपका सही आंसर क्या होगा? डी हो जाएगा। ठीक है, किसी सत्र के अंतर्गत लोकसभा की बैठक आहूत करना ये राष्ट्रपति का काम नहीं है। बाकी याद रखना है, लोकसभा का सत्र बुलाना किसका काम है? लोकसभा का सत्र बुलाना राष्ट्रपति का काम है। लोकसभा का विघटन करना राष्ट्रपति का काम है। लोकसभा का सत्रावसान करना राष्ट्रपति का काम है। ठीक है, तो याद रखना है कि राष्ट्रपति संसद की बैठक को बुला सकता है एवं सत्रावसान कर सकता है, लोकसभा का विघटन कर सकता है एवं संसद के संयुक्त अधिवेशन को बुला सकता है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो है संसद के संयुक्त अधिवेशन को बुलाता है और लोकसभा अध्यक्ष संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं, याद रखेंगे। प्रत्येक वर्ष संसद के प्रथम अधिवेशन और प्रत्येक नए चुनाव के बाद, प्रत्येक वर्ष संसद के प्रथम अधिवेशन और प्रत्येक नए चुनाव के बाद राष्ट्रपति संसद को संबोधित कर सकता है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, पूछता है। ठीक है, तो कौन सा राष्ट्रपति का कार्य नहीं है? Option number D. चलिए अगला सवाल देखते हैं। विदेशी देशों के सभी राजदूतों का कमिश्नरों के प्रत्यय पत्र किसके द्वारा प्राप्त किए जाते हैं? तो विदेशी देशों के सभी राजदूतों का कमिश्नरों के प्रत्यय पत्र किसके द्वारा प्राप्त किए जाते हैं? तो राष्ट्रपति द्वारा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति द्वारा, ऑप्शन सी। राष्ट्रपति किस विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता है? राष्ट्रपति किस विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकते हैं? तो आप जानते हैं कि राष्ट्रपति धन विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकते हैं। धन विधेयक के संबंध में लोकसभा अध्यक्ष के पास ही पावर होता है। तो याद रखना है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका अंतिम फैसला लोकसभा स्पीकर के द्वारा किया जाता है। धन विधेयक को राष्ट्रपति संसद के पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता है, याद रखेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। आंसर ऑप्शन सी। चलिए अगला सवाल, यदि राष्ट्रपति द्वारा किसी विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाया जाता है तो वह किस वीटो का प्रयोग करता है? आंसर करेंगे, यदि राष्ट्रपति द्वारा किसी विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाया जाता है तो वह किस वीटो का प्रयोग करता है? Option A JB veto, option B निलंबनकारी veto, option C marginal veto, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा निलंबनकारी वीटो, सस्पेंशन वीटो। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। तो इस चीज को याद रखना है, पूछ सकता है यदि कोई विधेयक संसद द्वारा पारित होकर राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है तो वह उसे स्वीकृति दे सकता है या अपनी स्वीकृति सुरक्षित रख सकता है अथवा विधेयक को संसद के पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। तो यदि राष्ट्रपति द्वारा किसी विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाया जाता है तो वह किस वीटो का प्रयोग करता है? निलंबनकारी वीटो। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगर पूछता है जेबी वीटो, तो जेबी वीटो से भी सवाल बनता है। ठीक है, जेबी वीटो से सवाल कि जेबी वीटो का उल्लेख किस अनुच्छेद में है, तो याद रखना है अनुच्छेद 111 में। संविधान के अनुच्छेद 111 के अंतर्गत राष्ट्रपति के पास जेबी वीटो का पावर होता है, याद रखेंगे। ठीक है, जेबी वीटो का पावर होता है अनुच्छेद 111 के तहत राष्ट्रपति को, यह भी आप याद रखिएगा। तो इस सवाल का आंसर ऑप्शन नंबर बी।
राष्ट्रपति निम्न में से किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? राष्ट्रपति किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है आपको बताना है। तो पहला सवाल, राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं अनुच्छेद 123 के तहत। राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं आर्टिकल 123 के तहत। याद रखना है कि राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी करता है। और राष्ट्रपति जो अध्यादेश जारी करते हैं वह किस सूची किस सूची के विषय पर जारी कर सकता है? तो याद रखना है राष्ट्रपति संघ और समवर्ती सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है अनुच्छेद 123 के अंतर्गत। समझ में आया? तो याद रखना है राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के अंतर्गत अध्यादेश जारी कर सकता है। अध्यादेश संसद की पुनः बैठक के छह हफ्तों के भीतर संसद द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए। और याद रखना है कि राष्ट्रपति संघ सूची और समवर्ती सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है। आंसर ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला सवाल, राष्ट्रपति किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है? तो बताना है कि राष्ट्रपति किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, नहीं कर सकता है। ऑप्शन ए संघीय सूची, ऑप्शन बी समवर्ती सूची, ऑप्शन सी राज्य सूची, ऑप्शन डी राज्य और समवर्ती सूची। तो आंसर करें कि राष्ट्रपति किस सूची के विषयों पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है। तो आसान सा सवाल है, आंसर करेंगे। तो आपका जो सही आंसर होगा राज्य सूची। याद रखना है कि राष्ट्रपति राज्य सूची के विषय पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता। याद रखना है कि राष्ट्रपति राज्य सूची के विषय में अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है। राष्ट्रपति संघ सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर अध्यादेश जारी कर सकते हैं, परंतु राज्य सूची के विषय में अध्यादेश जारी करने का अधिकार नहीं होता है राष्ट्रपति के पास। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। समझ में आया? तो राष्ट्रपति संघ सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर अध्यादेश जारी कर सकते हैं, राज्य सूची के विषय पर अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति के पास नहीं होता है। Answer option C. अब आपको पता होगा कि सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का विषय है। तो याद रखना है सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का प्रावधान किया गया है। संघ सूची के अंतर्गत उन विषयों को शामिल किया गया है जो देश के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि याद रखना है विदेशी मामला संघ सूची का विषय है, नागरिकता संघ सूची का विषय है, युद्ध और शांति संघ सूची का विषय है, अंतर्राष्ट्रीय संधि संघ सूची का विषय है, रेलवे संघ सूची का विषय है, रिजर्व बैंक संघ सूची का विषय है, ठीक है, जनगणना जनगणना याद रखना है संघ सूची का विषय है। अब याद रखना है राज्य सूची। तो राज्य सूची के अंतर्गत कौन कौन विषय रखा गया है? तो याद रखना है कुछ इंपॉर्टेंट, जैसे पुलिस जो है राज्य सूची का विषय है, स्थानीय स्वशासन राज्य सूची का विषय है, लोक स्वास्थ्य राज्य सूची का विषय है, ठीक है, शराब राज्य सूची का विषय है, मनोरंजन कर राज्य सूची का विषय है, मनोरंजन राज्य सूची का विषय है, ठीक है। अगर पूछेगा समवर्ती सूची तो याद रखना है शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है, वन समवर्ती सूची का विषय है, जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन समवर्ती सूची का विषय है, वन्य जीव जंतुओं का संरक्षण समवर्ती सूची का विषय है, कीमत नियंत्रण समवर्ती सूची का विषय है, ठीक है। तो राष्ट्रपति किन विषयों पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकते हैं? तो याद रखना है राज्य सूची के विषय पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकते हैं राष्ट्रपति। क्लास को फटाफट एक बार शेयर करेंगे, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे।
निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में राष्ट्रपति, ऑप्शन ए जब केवल राज्यसभा, मतलब पूछा है निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। ठीक है, तो अब आप ऑप्शन पढ़िए और आंसर कीजिए। क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में राष्ट्रपति, ऑप्शन ए जब केवल राज्यसभा में ही सत्र हो सत्र हो अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है, जब दोनों सत्र में हो, जब केवल लोकसभा ही सत्र में हो, जब दोनों सत्र में ना हो। क्वेश्चन पूरा नहीं लिखा है, आपको हम बता देते हैं। अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकते हैं और आपको याद रखना है कि अध्यादेश संसद की पुनः बैठक के छह सप्ताह के भीतर संसद द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का यहाँ एरर है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। जब कोई विधेयक संसद द्वारा पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह उसे संशोधित कर सकता है और स्वीकार कर सकता है, अपने पास अनिश्चित काल के लिए अनिश्चित काल तक नहीं रख सकता है, पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है। तो जब कोई विधेयक संसद द्वारा पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह उसे, क्या होगा आंसर बताएंगे, तो वह उसे पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन का आंसर होगा। आप जानते हैं कि यदि कोई विधेयक संसद द्वारा पारित होकर राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है तो राष्ट्रपति उसे स्वीकृति भी दे सकते हैं, उसे उसमें अपनी स्वीकृति रख भी सकते हैं, ठीक है, सुरक्षित भी रख सकते हैं वीटो पावर के तहत, और वो चाहे तो पुनर्विचार के लिए भी लौटा सकते हैं। लेकिन ये भी याद रखना है कि धन विधेयक को राष्ट्रपति संसद के पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता है। ठीक है, धन विधेयक को छोड़कर जितने भी विधेयक हैं उसको राष्ट्रपति के द्वारा संसद के पुनर्विचार के लिए लौटाया जा सकता है, ये भी याद रखना है। तो जब कोई विधेयक संसद द्वारा पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है, धन विधेयक को छोड़कर। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। भारत के राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को प्रथम सत्र के प्रारंभ में कब संबोधित करते हैं? तो भारत के राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को प्रथम सत्र के आरंभ में कब संबोधित करते हैं? तो आंसर करेंगे तो प्रतिवर्ष और लोकसभा के प्रत्येक आम चुनाव के बाद। आंसर हो जाएगा सी। आंसर क्या हो जाएगा? सी, ए और बी दोनों। समझ में आया? आंसर क्या हो जाएगा? सी, ए और बी दोनों। अभी थोड़ी देर पहले आपको बताए थे कि प्रत्येक वर्ष संसद के प्रथम अधिवेशन और प्रत्येक नए चुनाव के बाद राष्ट्रपति संसद को संबोधित कर सकता है। तो याद रखना है, भारत के राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को प्रथम सत्र के आरंभ में प्रतिवर्ष संबोधित कर सकते हैं और प्रत्येक लोकसभा के आम चुनाव के बाद संबोधित कर सकते हैं। आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर सी। संविधान के अनुच्छेद 124 के अंतर्गत राष्ट्रपति निम्नलिखित में से क्या कर सकता है? ठीक है, अनुच्छेद 124 के अंतर्गत राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं? तो आपका आंसर क्या होगा? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति। आप जानते हैं अनुच्छेद 124 के तहत सुप्रीम कोर्ट के गठन का प्रावधान है और अनुच्छेद 124 के तहत राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं, ऑप्शन नंबर बी।
किसी मृत्युदंड पाए अपराधी को क्षमादान करने की शक्ति किसको है? तो आप जानते हैं मृत्युदंड पाए अपराधी को क्षमादान करने की शक्ति केवल राष्ट्रपति को है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, याद रखेंगे। तो मृत्युदंड पाए अपराधी, अगर कोई अपराधी है जिसको मृत्युदंड का सजा मिला है और उसकी सजा को क्षमा करने का शक्ति किसके पास होगा? केवल राष्ट्रपति के पास होगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अप्रत्याशित व्यय अप्रत्याशित व्यय को पूर्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन भारत के आकस्मिक निधि से धन निकाल सकता है? ठीक है, यानी अगर मान लीजिए अचानक कोई बड़ा दुर्घटना हो गया, भूकंप आ गया, सुनामी आ गया या कोई ऐसा प्राकृतिक आपदा आ गया जिसके कारण बहुत पैसा का जरूरत है, ठीक है, लोगों की मदद के लिए सरकार को पैसा का जरूरत है, तो भारत के आकस्मिक निधि से धन निकाल सकता है कौन, ये आपको बताना है। तो यहाँ सही आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति। तो याद रखना है अप्रत्याशित व्यय की पूर्ति के लिए भारत के आकस्मिक निधि से धन निकाल सकते हैं राष्ट्रपति। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा कि भारत के आकस्मिक निधि से धन निकाल सकता है कौन? राष्ट्रपति, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है? तो कौन सा अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है आपको बताना है। ऑप्शन ए उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति का, ऑप्शन बी उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के अधिकारों को हस्तगत करने का, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री एवं अन्य मंत्रियों की नियुक्ति का, ऑप्शन डी संसद का अधिवेशन आहूत करने तथा उसका सत्रावसान करने का। तो आपका सही आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति को कौन सा अधिकार प्राप्त नहीं है? तो उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के अधिकारों को हस्तगत करने का। ठीक है, बाकी आप जानते हैं उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करने का अधिकार होता है राष्ट्रपति के पास, प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति का अधिकार है राष्ट्रपति के पास, संसद का अधिवेशन आहूत करने और उसका सत्रावसान करने का अधिकार भी है राष्ट्रपति के पास। लेकिन राष्ट्रपति के पास कौन सा अधिकार नहीं है? Answer option number B. तो सेशन को फटाफट शेयर करें, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे। किन किन परिस्थितियों में राष्ट्रपति संसद का संयुक्त अधिवेशन आहूत कर सकते हैं? तो आपको बताना है कि राष्ट्रपति संसद का संयुक्त अधिवेशन आहूत कर सकता है किन किन परिस्थिति में। तो आंसर ऑप्शन पढ़ें और आंसर करें। एक सदन द्वारा पारित विधेयक को दूसरे सदन द्वारा रद्द कर देने पर, ऑप्शन बी एक सदन द्वारा विधेयक में प्रस्तावित संशोधन दूसरे सदन द्वारा स्वीकार न किया जाने पर, ऑप्शन सी एक सदन द्वारा विधेयक की प्राप्ति के छह माह तक कोई कार्यवाही न करने की स्थिति में, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो याद रखना है कि राष्ट्रपति जो है संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक को बुला सकते हैं, जिसकी अध्यक्षता लोकसभा स्पीकर के द्वारा किया जाता है। तो राष्ट्रपति संसद का संयुक्त अधिवेशन कब बुला सकते हैं? तो याद रखना है एक सदन द्वारा पारित विधेयक को दूसरे सदन द्वारा अगर रद्द कर दिया जाए तो। दूसरा याद रखना है कि एक सदन द्वारा विधेयक में प्रस्तावित संशोधन दूसरे सदन द्वारा अस्वीकार दूसरे सदन द्वारा स्वीकार न किया जाने पर, और ऑप्शन सी एक सदन द्वारा विधेयक की प्राप्ति के छह माह तक कोई भी कार्यवाही नहीं होने की स्थिति में भी राष्ट्रपति जो है संसद का संयुक्त अधिवेशन बुला सकते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ऑल। ठीक है, किसी संस्तुति के आधार पर भारत का राष्ट्रपति भारत की आकस्मिक निधि से धन व्यय कर सकता है। तो आपको बताना है किसकी संस्तुति के आधार पर, किसकी संस्तुति के आधार पर राष्ट्रपति भारत के आकस्मिक निधि से धन खर्च कर सकते हैं, आपको बताना है। तो याद रखना है किसी की भी संस्तुति की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। तो किसकी संस्तुति के आधार पर, तो याद रखना है कि राष्ट्रपति भारत की संचित निधि से धन निकाल सकते हैं, यह इसके लिए किसी की संस्तुति की जरूरत नहीं होती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्रिमंडल की सलाह मानने के लिए बाध्य है? तो बताना है किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्री मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना अनुच्छेद चौहत्तर। अनुच्छेद चौहत्तर के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है। तो याद रखेंगे राष्ट्रपति संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है अनुच्छेद चौहत्तर के तहत, ऑप्शन नंबर ए। युद्ध अथवा भारत पर आक्रमण होने की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन अंतिम रूप से आक्रमणकारी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा करता है? तो आप जानते हैं आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति। आपको पता होगा अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत नेशनल इमरजेंसी का प्रावधान है, ठीक है, याद रखेंगे अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत नेशनल इमरजेंसी का प्रावधान है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राज्यों में राष्ट्रपति शासन का प्रावधान है। अनुच्छेद तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपातकाल का प्रावधान है। तो भारत में भारत में याद रखना है कि तीन प्रकार का आपातकाल का प्रावधान है। भाग अठारह के तहत आपातकाल का उल्लेख किया गया है, तो भाग अठारह में अनुच्छेद तीन सौ बावन से तीन सौ साठ तक आपातकाल के प्रावधान का उल्लेख किया गया है। भारत में तीन प्रकार का आपातकाल है, याद रखना है। भारत में तीन प्रकार का आपातकाल लगाया जा सकता है, ठीक है। यहाँ आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुसार भारतीय संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति का यह कर्तव्य है कि वे निम्नलिखित में से किसको किनको संसद के पटल पर रखवाएं। ऑप्शन ए संघ वित्त आयोग की सिफारिशों को, ऑप्शन बी लोक लेखा समिति के प्रतिवेदन को, ऑप्शन सी नियंत्रक महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदन को, ऑप्शन डी राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के प्रतिवेदन को। तो यहाँ आंसर क्या होगा आपको बताना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट सवाल है, ये पूछ सकता है एग्जाम में। तो यहाँ आपका जो आंसर होगा, आंसर करेंगे तो यहाँ आपका सही आंसर होगा केवल एक, तीन और चार, ठीक है। तो याद रखना है कि भारत के राष्ट्रपति का कर्तव्य है कि वह संघ वित्त आयोग की सिफारिशों को संसद के पटल पर रखवाएं, लोक लेखा समिति के प्रतिवेदन को संसद के पटल पर रखवाएं। सॉरी, याद रखना है, देखिए हम टिक मार देते हैं, एक हो जाएगा ये, ये हो जाएगा और ये हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखना है। अब देखते हैं आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो याद रखिएगा भारत के राष्ट्रपति का यह कर्तव्य है कि वह संघ वित्त आयोग की सिफारिशों को संसद के पटल पर रखवाएं, नियंत्रक नियंत्रक महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदकों को संसद के पास रखवाएं और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति के आयोग के प्रतिवेदन को संसद के पटल पर रखवाएं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक, तीन और चार, याद रखिएगा।
लोकसभा निम्नलिखित में से किसके द्वारा भंग की जा सकती है? तो लोकसभा आप जानते हैं कि भंग किया जा सकता है, तो लोकसभा किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? तो आपको बताना है। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, प्रधानमंत्री के परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा। तो याद रखेंगे लोकसभा भंग किया जा सकता है प्रधानमंत्री की सलाह से राष्ट्रपति द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रपति निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है? तो राष्ट्रपति किस परिस्थिति में आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है आपको बताना है। तो यहां आपका जो सही आंसर होगा बताएंगे, तो याद रखना है प्रधानमंत्री तथा मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पर। ठीक है, तो आपातकाल की घोषणा कौन करते हैं? राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कर सकता है, कब कर सकता है? तो प्रधानमंत्री तथा मंत्री प्रधानमंत्री तथा मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पर। ठीक है, तो प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पर राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कर सकता है। आंसर ऑप्शन बी याद रखेंगे। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के अंतर्गत अध्यादेश को जारी करने की शक्ति किसके पास होती है? तो आप जानते हैं अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है। अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है। आंसर हो गया ऑप्शन सी। राष्ट्रपति किस स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है? राष्ट्रपति किस स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है? ऑप्शन ए आपातकाल में, ऑप्शन बी वित्तीय आपातकाल में, ऑप्शन सी सदन के अधिवेशन न रहने की स्थिति में, ऑप्शन डी लोकसभा के अधिवेशन न रहने की स्थिति में। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सदन के अधिवेशन न रहने की स्थिति में। तो याद रखना है कि राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है। अध्यादेश संसद की पुनः बैठक के छह हफ्तों के भीतर संसद द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए। और राष्ट्रपति किस स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकते हैं? तो याद रखना है सदन के अधिवेशन न रहने की स्थिति में। आंसर ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? तो राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी छह सप्ताह। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? छह सप्ताह, ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रपति अपनी क्षमादान शक्ति का प्रयोग निम्न में से किस प्रकार के दंड के मामले में कर सकता है? तो आंसर करेंगे राष्ट्रपति अपनी क्षमादान शक्ति का प्रयोग किस प्रकार के दंड के मामले में कर सकता है? तो आपका सही आंसर क्या होगा? सभी हो जाएगा। मृत्युदंड के मामले में, सैनिक अदालत द्वारा किए गए दंड, और ऑप्शन सी ऐसे मामलों में दिए गए दंड पर जो संघीय कार्यपालिका के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हों। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी वीटो शक्ति होती है? भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी वीटो शक्ति होती है? तो ये सभी वीटो शक्ति होता है। भारत के राष्ट्रपति के पास एब्सोल्यूट प्रोहिबिशन यानी पूर्ण निषेध वीटो होता है, निलंबित निषेध वीटो होता है और पॉकेट वीटो भी होता है। यानी राष्ट्रपति के पास ये तीनों वीटो होता है। तो याद रखना है कि राष्ट्रपति के पास पूर्ण निषेध वीटो, निलंबित निषेध वीटो और पॉकेट वीटो होते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, राष्ट्रपति के पास ये तीनों वीटो शक्ति होता है।
अगला सवाल, भारत के राष्ट्रपति ने जिस एकमात्र मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया था वह था। तो आपको पता होगा भारत के राष्ट्रपति ने एकमात्र मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया है और वीटो शक्ति का जो उल्लेख है आर्टिकल 111 के तहत किया गया है। तो किस मामले में किया गया है ये आपको बताना है। तो आपको पता होगा आंसर क्या होगा, भारतीय डाकघर संशोधन अधिनियम। ठीक है, भारतीय डाकघर संशोधन अधिनियम के मामले में याद रखना है कि एकमात्र बार वीटो का प्रयोग किया गया है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप जरूर याद रखिएगा, पूछ सकता है एग्जाम में। ठीक है, तो क्लास को फटाफट एक बार शेयर कीजिएगा। तो याद रखना है कि भारत के राष्ट्रपति ने एकमात्र मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया था भारतीय डाकघर संशोधन अधिनियम के अंतर्गत। और पूछेगा वीटो का वीटो का जो पावर है राष्ट्रपति को किस अनुच्छेद के तहत मिला है, तो अनुच्छेद 111 के तहत राष्ट्रपति को वीटो का पावर दिया गया है, याद रखिएगा। राष्ट्रपति को लोकसभा में किन दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार है? तो आप जानते हैं कि राष्ट्रपति को लोकसभा में एंग्लो इंडियन के दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार है। तो राष्ट्रपति को लोकसभा में एंग्लो इंडियन के दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार है, आंसर ऑप्शन बी। लेकिन ये अधिकार अभी खत्म कर दिया गया है, ठीक है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, ये समाप्त कर दिया गया है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन कार्यभार संभालेगा? तो आप जानते हैं राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम करेगा, आंसर ऑप्शन ए। लोकसभा द्वारा पारित विधेयक यदि राष्ट्रपति लोकसभा को पुनर्विचार के लिए लौटाता है और लोकसभा उसे पूर्ववत वापस करके राष्ट्रपति के पास भेज देता है तो राष्ट्रपति विधेयक को पुनः लौटा सकता है, अनुमति देगा, पुनः स्पष्टीकरण मांग सकता है, सुप्रीम कोर्ट की अनुमति लेगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, बताना है आपको आंसर क्या होगा, बताएंगे। तो आंसर क्या होगा, अनुमति देना होगा, है ना। तो लोकसभा द्वारा पारित विधेयक यदि राष्ट्रपति लोकसभा को पुनर्विचार के लिए लौटा देता है और लोकसभा उसे बिना चेंज किए हुए फिर से राष्ट्रपति के पास भेज देता है तो राष्ट्रपति को विधेयक जो है उसको अनुमति देना होगा, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखेंगे, राष्ट्रपति को अनुमति देना पड़ता है। आंसर हो जाता है option number option number C, अनुमति देगा, याद रखिएगा। अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है, आपको बताना है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, विधायी अधिकार। याद रखेंगे अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है, तो विधायी अधिकार है। अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का विधायी अधिकार है, याद रखेंगे, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग का अध्यक्ष, योजना आयोग का उपाध्यक्ष, संघ राज्य क्षेत्र का मुख्यमंत्री। अब आपको बताना है कि कौन सा सही है, राष्ट्रपति किसके द्वारा, राष्ट्रपति इनमें से किसकी नियुक्ति करता है। तो आपका सही आंसर क्या होगा, आप देखें वित्त आयोग का जो अध्यक्ष होता है उसकी नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति द्वारा। संघ राज्य क्षेत्र का Chief minister of the union territory, हाँ संघ राज्य क्षेत्र का जो मुख्यमंत्री है इसकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो आंसर क्या होगा? एक और तीन सही है, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो राष्ट्रपति द्वारा किसकी नियुक्ति की जाती है? तो वित्त आयोग का अध्यक्ष राष्ट्रपति के द्वारा, संघ राज्य क्षेत्र का मुख्यमंत्री राष्ट्रपति के द्वारा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति के निर्वाचन का भाग है परंतु उसके महाभियोग अधिकरण का भाग नहीं है? Option A Lok Sabha, option B राज्य की विधान परिषद, ऑप्शन सी राज्यों की विधानसभा, ऑप्शन डी राज्यसभा। तो इनमें से कौन राष्ट्रपति के निर्वाचन में तो भाग लेता है लेकिन राष्ट्रपति को हटाने का जो महाभियोग प्रक्रिया है उसमें भाग नहीं लेता है, तो वही आपको बताना है। तो आपका सही आंसर क्या होगा? राज्य की विधानसभा। ठीक है, तो याद रखना है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य की विधानसभा भाग लेती है लेकिन राष्ट्रपति को हटाने का जो महाभियोग प्रक्रिया है उसमें राज्य का विधानसभा भाग नहीं लेता है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो याद रखना है राष्ट्रपति के निर्वाचन में लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुदुचेरी के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, लेकिन राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाया जाता है उसमें राज्य की विधानसभा भाग नहीं लेती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. राष्ट्रपति की उम्मीदवार के लिए आवश्यक नहीं है। ऑप्शन ए आयु 35 वर्ष हो, ऑप्शन बी पढ़ा लिखा हो, ऑप्शन सी सांसद चुने जाने योग्य हो, ऑप्शन डी देश का नागरिक हो। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? तो पढ़ा लिखा हो ऐसा नहीं कहा गया है संविधान में। तो राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? पढ़ा लिखा हो, ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान के लिए पात्र नहीं होता है यदि वह स्वयं प्रत्याशी होता है, उसे राज्य विधानमंडल के निचले सदन में बहुमत सिद्ध करना हो, वह राज्य विधानमंडल में उच्च सदन का सदस्य हो, ऑप्शन डी वह कामचलाऊ रूप में नियुक्त मुख्यमंत्री हो। तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान नहीं देगा यदि कौन सा क्राइटेरिया होगा इनमें से? तो याद रखना यदि वह राज्य विधानमंडल में उच्च सदन का सदस्य हो। तो याद रखना है राज्य के निर्वाचन, याद रखना है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री वोट नहीं कर पाएगा अगर वह राज्य विधानमंडल में उच्च सदन का सदस्य हो। Answer option number C. Bharat के राष्ट्रपति के पद से संबंधित कौन सा कथन सही है? तो आप बताएंगे भारत के राष्ट्रपति के पद से संबंधित कौन सा कथन सही है। ऑप्शन पढ़ें और आंसर करें। ऑप्शन ए राष्ट्रपति को विशेष मामलों में किसी अपराधी को क्षमादान की शक्ति है। ऑप्शन बी राष्ट्रपति अध्यादेश प्रख्यापित तभी कर सकता है जब संसद सत्र में हो।
ऑप्शन सी, आपातकाल के दौरान राष्ट्रपति राज्यसभा को भंग कर सकता है। ऑप्शन डी, राष्ट्रपति को आंग्ल भारतीय समुदाय से दो सदस्य लोकसभा में लोकसभा में निर्देशित मतलब नाम निर्देशित करने की शक्ति है। तो कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो देखिए ये तो ठीक दिया है कि राष्ट्रपति को आंग्ल भारतीय समुदाय में दो सदस्य लोकसभा में निर्देशित करने का शक्ति है, ठीक है, अभी लेकिन ये खत्म हो गया है, लेकिन क्वेश्चन में देगा जनरली पुराना ही देता है, तो ये तो सही है। अगला देखिए राष्ट्रपति को, ठीक है, पूछा है कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन सही है, तो एक बार देखते हैं हम लोग। बाकी देखिए राष्ट्रपति अध्यादेश प्रख्या प्रख्यापित तभी कर सकता है जब संसद सत्र में हो। राष्ट्रपति को विशेष मामलों में किसी अपराधी को क्षमादान की शक्ति है। तो यहां पे लिखा है कौन सा कथन सही है, एक मिनट, हाँ इसमें आंसर ऑप्शन देखिए यहाँ पे कूट लिखा है one two two four three four और वन थ्री फोर, कौन सा सही है? तो यहाँ पे जो आंसर होगा ये देखिए लिखा है राज्यसभा भंग कर सकता है, गलत होगा, ठीक है, तो ये दोनों तो गलत हो गया। अब आपका ऑप्शन में देखिए क्या हो सकता है, दो और चार आपका सही आंसर हो जाना चाहिए। तो ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी याद रखना है, दो और चार, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा इस सवाल का सही आंसर होगा, याद रखिएगा, ठीक है। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ क्या है आपको बताना है। तो इसका अर्थ क्या होगा, भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। भारत एक गणतंत्र है, इसका मतलब है कि भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, ऑप्शन नंबर सी। भारत में राष्ट्रपति चुना जाता है, तो भारत में राष्ट्रपति किस प्रकार चुना जाता है आपको बताना है। तो आप जानते हैं कि निर्वाचित सांसदों व विधानसभा सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं, तो भारत में राष्ट्रपति चुना जाता है निर्वाचित सांसदों व विधानसभा सदस्यों द्वारा, ऑप्शन डी। भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। प्रत्येक एमएलए के वोट का मूल्य अलग अलग राज्यों में अलग अलग होता है। ऑप्शन बी, लोकसभा के सदस्यों के वोट का मूल्य राज्यसभा के सदस्यों के वोट के मूल्य से अधिक होता है। तो कौन सा कथन सही है? देखिए ध्यान दीजिए, पूछा है कौन सा कथन सही है, ठीक है, तो आंसर करें कौन सा कथन सही है। तो यहाँ पे केवल एक सही है, तो याद रखना है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, तो याद रखना है प्रत्येक एमएलए के वोट का मूल्य अलग अलग राज्यों में अलग अलग होता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक सही है। राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद होने पर किसकी सलाह ली जाती है? तो सुप्रीम कोर्ट का आंसर हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट। राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद होने पर सुप्रीम कोर्ट की सलाह ली जाती है। भारत के राष्ट्रपति का प्रति माह वेतन कितना है? तो राष्ट्रपति का वेतन कितना है आपको बताना है। तो आप जानते हैं राष्ट्रपति का वेतन है पाँच लाख, आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति का प्रति माह वेतन है पाँच लाख रुपया, ऑप्शन नंबर ए।
नामांकन के समय राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को जमानत के तौर पर कितना रुपया जमा करना पड़ता है? तो आंसर करेंगे नामांकन के समय राष्ट्रपति के पद के उम्मीदवार को जमानत के तौर पर कितना रुपया जमा करना पड़ता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, सही आंसर क्या होगा बताएंगे। तो यहाँ पे आपको याद रखना है पंद्रह हजार रुपया, आंसर ऑप्शन सी। तो नामांकन के समय राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को जमानत के तौर पर पंद्रह हजार रुपया जमा करना पड़ता है। यदि उम्मीदवार कुल डाले गए मतों का एक बटे छः भाग वोट प्राप्त नहीं करता है तो उसकी जमानत राशि जब्त हो जाती है, याद रखेंगे। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो क्लास को फटाफट शेयर करें, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे। राष्ट्रपति को पेंशन के रूप में आजीवन कितना रुपया प्रतिवर्ष मिलता है? पेंशन के रूप में आजीवन कितना रुपया प्रतिवर्ष मिलता है आपको बताना है, ठीक है। तो याद रखना है तीस लाख रुपया। राष्ट्रपति को पेंशन के रूप में आजीवन कितना रुपया प्रतिवर्ष मिलता है? तो तीस लाख रुपया, आंसर ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है? भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है? तो आप जानते हैं राष्ट्रपति जो है संसद का एक अभिन्न अंग है। संसद के तीन भाग होते हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। तो भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है? संसद, ऑप्शन नंबर ए। एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है वह कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है? ऑप्शन ए, जब वह संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित हो जाता है। ऑप्शन बी, जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देता है। ऑप्शन सी, जब प्रधानमंत्री उस पर हस्ताक्षर कर देता है। ऑप्शन डी, जब सर्वोच्च न्यायालय इसे केंद्रीय संसद के अधिकार क्षेत्र में होना घोषित करता है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है। तो आप जानते हैं कि एक विधेयक एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है? जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देते हैं, जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। जब राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति के पद पर कौन कार्य करेंगे? तो आप जानते हैं कि अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम करेंगे भारत के मुख्य न्यायाधीश। आंसर ऑप्शन नंबर बी। तो क्लास को फटाफट शेयर कीजिएगा। भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन कुछ समय के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी थे? आपको बताना इनमें से कौन से ऐसे राष्ट्रपति हैं जो कुछ समय के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी थे। Option A doctor Sarvepalli Radhakrishnan, option B V V Giri यानी Varahagiri Venkata Giri, option C Giani Zail Singh, option D doctor Shankar Dayal Sharma. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखना, ऑप्शन सी ज्ञानी जैल सिंह। तो याद रखना है भारत के राष्ट्रपतियों में से एक कुछ समय के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के महासचिव थे। आंसर हो जाएगा Giani Zail Singh, option number C.
भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? Option A doctor Fakhruddin Ali Ahmed, option B doctor Zakir Hussain, option C doctor APJ Abdul Kalam, option D V V Giri. तो याद रखेंगे भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति doctor Zakir Hussain, answer option B. Bharat के राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है। यह निर्वाचक मंडल निम्नलिखित में से किनके निर्वाचित सदस्यों से मिलकर बना होता है? ऑप्शन ए संसद के दोनों सदन, ऑप्शन बी राज्यों का विधानसभा, ऑप्शन सी राज्यों की विधान परिषद, ऑप्शन डी दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा। तो आपको बहुत बार पढ़ा चुके हैं कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। इसके अलावा राज्यों का जो विधानसभा होता है उसके निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य इसमें भाग लेते हैं। तो आंसर क्या होगा? एक, दो और तीन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, है ना। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर क्या हो जाएगा? एक, दो और चार। आंसर आपका क्या हो जाएगा? एक, दो और चार हो जाएगा आंसर ना। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी याद रखना है, एक, दो और चार। तो याद रखना है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा सी नंबर वन टू फोर सही है। लाभ के पद का निर्णय कौन करता है? लाभ के पद का निर्णय कौन करता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति और राज्यपाल, ऑप्शन बी संघीय संसद, ऑप्शन सी संघ लोक सेवा आयोग, ऑप्शन डी उच्चतम न्यायालय। तो याद रखेंगे लाभ के पद का निर्णय करता है फेडरल पार्लियामेंट, संघीय संसद। ठीक है, तो लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा? संसद। निम्नलिखित में से किसे भौगोलिक संवैधानिक अधिकार प्राप्त है? तो आपको बताना है किसी भौगोलिक संवैधानिक अधिकार प्राप्त है, किसे भौगोलिक संवैधानिक अधिकार प्राप्त है? तो भौगोलिक संवैधानिक अधिकार किसे प्राप्त है? राष्ट्रपति को। याद रखेंगे ज्योग्राफिकल कॉन्स्टिट्यूशनल राइट किसे मिला है? तो राष्ट्रपति को भौगोलिक संवैधानिक अधिकार मिला है, याद रखेंगे। पूछता है ना कि राष्ट्रपति अनुसूचित क्षेत्र तथा अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों के प्रशासकीय शक्ति रखता है एवं वह किसी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकते हैं। तो राष्ट्रपति अनुसूचित क्षेत्र तथा अनुसूचित जनजातीय क्षेत्रों की प्रशासकीय शक्ति रखते हैं तथा वह किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकते हैं, याद रखेंगे। तो भौगोलिक संवैधानिक अधिकार प्राप्त है राष्ट्रपति को, आंसर ऑप्शन डी। तो क्लास को फटाफट एक बार शेयर कीजिएगा। भारतीय संविधान के सत्रहवें संशोधन द्वारा भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में जिन दो केंद्रशासित प्रदेश को भाग लेने का अधिकार दिया गया है वह कौन सा है? तो आप जानते हैं दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो याद रखना है भारतीय संविधान के सत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा, याद रखना है सत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा राष्ट्रपति के चुनाव में जिन दो केंद्रशासित प्रदेशों को भाग लेने का अधिकार दिया गया है, कौन कौन सा? दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्मनिरपेक्षता को सर्वधर्म सर्वभाव कहता रहा? तो आपको बताना है कौन से ऐसे भारत के राष्ट्रपति हुए जिन्होंने सदा भारतीय धर्मनिरपेक्षता को सर्वधर्म सर्वभाव कहा। इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखना। एस राधाकृष्णन, आंसर हो जाएगा option number A. Sarvepalli Radhakrishnan ji ने भारतीय धर्मनिरपेक्षता को सदा सर्वधर्म समभाव कहा, ऑप्शन नंबर ए। भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी भारत के मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन डी महान्यायवादी। तो संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर ए। संवैधानिक अध्यक्ष राष्ट्रपति, ऑप्शन ए। भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। ऑप्शन ए निर्वाचक मंडल द्वारा, ऑप्शन बी जनता द्वारा, ऑप्शन सी संविधान सभा द्वारा, ऑप्शन डी संसद द्वारा। तो आप जानते हैं कि भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जो चुनाव किया गया था ये संविधान सभा द्वारा किया गया था। ठीक है, तो भारत के राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव संविधान सभा द्वारा, ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे। इंपॉर्टेंट है ये सवाल। चलिए अगला सवाल, यदि भारतीय उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र करने का निर्णय लेता है तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करके लिखेंगे? तो आपको याद रखना है कि उपराष्ट्रपति जो है अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है और राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति को। ठीक है, तो याद रखना है कि उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? तो उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं और राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देते हैं, याद रखेंगे। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो आप जानते हैं S Radhakrishnan, sorry doctor Rajendra Prasad. Bharat के पहले राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। भारत का राष्ट्रपति आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा निर्वाचित होता है। इसका निहितार्थ है कि निर्वाचित सदस्य निर्वाचित संसद सदस्यों और राज्य के विधानसभा सदस्यों के मतों की संख्या अलग अलग होती है। ऑप्शन बी, सभी संसद सदस्यों और राज्य के विधानसभा सदस्यों में से प्रत्येक का मत एक है। ऑप्शन सी, सभी संसद सदस्यों और राज्य के विधानसभा सदस्यों के मतों की संख्या बराबर है। ऑप्शन डी, लोकसभा के संसद सदस्यों के मतों की संख्या बराबर है। तो यहाँ जो आंसर होगा क्या होगा? तो याद रखना है भारत का राष्ट्रपति अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा निर्वाचित होता है। इसका मतलब है कि निर्वाचित सदस्य निर्वाचित संसद सदस्यों और राज्य के विधानसभा सदस्यों के मतों की संख्या अलग अलग होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको जरूर याद रखिएगा, पूछ सकता है एग्जाम में। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार है। तो राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार किसके पास होता है? तो आप जानते हैं कि संसद के दोनों सदनों को राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार है। संसद के दोनों सदनों के पास राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार, आंसर ऑप्शन सी।
भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो आप जानते हैं कि राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में 12 सदस्यों का मनोनयन किया जाता है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के 12 सदस्यों का मनोनयन किया जाता है। Answer option C. निम्नलिखित में से कौन हमारे देश के दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है? तो आपको बताना इनमें से कौन दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। तो आपको याद रखना राष्ट्रपति, राष्ट्रपति ना तो लोकसभा का सदस्य है, राष्ट्रपति ना तो राज्यसभा का सदस्य है। तो आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति। तो किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है राष्ट्रपति। आंसर ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से सक्षम है कौन? युद्ध की घोषणा और शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से सक्षम है, आपको बताना है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है। आंसर क्या हो जाएगा आपका? राष्ट्रपति। याद रखेंगे युद्ध की घोषणा अथवा शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से सक्षम होते हैं राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर ए। तो सेशन को फटाफट एक बार आप लोग शेयर करें, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे। भारत में केंद्रीय मंत्रियों की गोपनीयता की शपथ किसके द्वारा दिलवाई जाती है? तो आपको बताना है केंद्रीय मंत्रियों को गोपनीयता की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो केंद्रीय मंत्रियों को गोपनीयता की शपथ राष्ट्रपति के द्वारा दिलाया जाता है। तो याद रखेंगे कैबिनेट मिनिस्टर्स को गोपनीयता की शपथ राष्ट्रपति के द्वारा दिलाया जाता है। Answer option number B. संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से क्या शब्दशः भारत के राष्ट्रपति की शक्ति नहीं है? तो इनमें से क्या राष्ट्रपति का शक्ति नहीं है आपको बताना है। ऑप्शन ए अध्यादेश का प्रख्यापन, ऑप्शन बी उच्चतम न्यायालय से परामर्श लेना, ऑप्शन सी संसद के दोनों सदनों को संदेश भेजना, ऑप्शन डी क्षमादान करना। तो सही आंसर क्या होगा? संसद के दोनों सदनों को संदेश भेजना। ये जो है राष्ट्रपति की शक्ति नहीं है। बाकी अध्यादेश जारी करने का पावर राष्ट्रपति के पास होता है अनुच्छेद 123 के तहत। उच्चतम न्यायालय से राष्ट्रपति परामर्श ले सकते हैं अनुच्छेद 143 के तहत, और राष्ट्रपति के पास क्षमादान का शक्ति होता है अनुच्छेद 72 के तहत। ठीक है, तो अध्यादेश जानते हैं आप लोग, अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करते हैं, अनुच्छेद 143 के तहत उच्चतम न्यायालय से परामर्श ले सकते हैं राष्ट्रपति, और अनुच्छेद 72 के तहत राष्ट्रपति के पास क्षमादान का शक्ति होता है। लेकिन पूछा है कौन सा राष्ट्रपति का शक्ति नहीं है, आंसर ऑप्शन सी। चलिए अगला सवाल देखते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने वर्षों तक भारत के राष्ट्रपति रहे? इंपॉर्टेंट सवाल है, राजेंद्र प्रसाद कितने वर्षों तक भारत के राष्ट्रपति रहे? तो याद रखना राजेंद्र प्रसाद 12 वर्षों तक भारत के राष्ट्रपति रहे, आंसर ऑप्शन नंबर सी। और सबसे लंबे समय तक राष्ट्रपति रहे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, इनमें से किसने भारतीय गणतंत्र के बारहवें राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? तो बारहवें राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य किए थे आपको पता है, ग्यारहवें राष्ट्रपति बने थे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। ग्यारहवें राष्ट्रपति कौन बने थे? एपीजे अब्दुल कलाम। और बारहवें राष्ट्रपति बनी थी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। तो इसको जरूर याद रखना है क्योंकि आप जानते हैं कि पहली महिला राष्ट्रपति तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। याद रखना है कि पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी। तो यहाँ से सवाल बनेगा कि ये कितने नंबर की थी, तो याद रखिएगा कि बारहवें नंबर की राष्ट्रपति बनी थी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। और एपीजे अब्दुल कलाम तो वैसे ही बहुत प्रोमिनेंट व्यक्ति हैं, मिसाइल मैन कहा जाता है उनको। तो यहाँ से भी पूछेगा एपीजे अब्दुल कलाम कितने नंबर के राष्ट्रपति थे, तो ग्यारहवें राष्ट्रपति थे एपीजे अब्दुल कलाम। ठीक है, ग्यारहवें राष्ट्रपति थे एपीजे अब्दुल कलाम और इनके बाद राष्ट्रपति बनती है प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, बारहवीं राष्ट्रपति, याद रखिएगा। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. तो क्लास को फटाफट एक बार शेयर कीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है? तो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है कौन, ये आपको बताना है। ठीक है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, विधान परिषद। आप जानते हैं कि राष्ट्रपति के चुनाव में विधान परिषद भाग नहीं लेता है, राष्ट्रपति के चुनाव में विधान परिषद भाग नहीं लेता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। भारतीय संविधान के अनुसार कार्यपालिका का प्रमुख होता है, तो आप जानते हैं कार्यपालिका का प्रमुख होता है राष्ट्रपति, आर्टिकल तिरपन के अनुसार, अनुच्छेद तिरपन के अनुसार कार्यपालिका का प्रमुख राष्ट्रपति, ऑप्शन सी। निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से जिस क्रम में सेवा की उनमें से निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? अब देखिए क्रम में बताना है कि क्रम में कौन राष्ट्रपति बने। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है, ऑप्शन बी सही होगा, मतलब एन एस रेड्डी मतलब नीलम संजीव रेड्डी, इनमें से पहले बनी थी नीलम संजीव रेड्डी, उसके बाद बने ज्ञानी जैल सिंह, उसके बाद आर वेंकटरमन, उसके बाद डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। ठीक है, भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दूसरे राष्ट्रपति याद रखना है सर्वपल्ली राधाकृष्णन, तीसरे राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन, चौथे राष्ट्रपति पूछेगा तो वीवी गिरी जो कि कार्यवाहक बने थे, तो वीवी गिरी चौथे राष्ट्रपति। पांचवा राष्ट्रपति पूछेगा तो फखरुद्दीन अली अहमद, फखरुद्दीन अली अहमद पांचवें राष्ट्रपति कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद। छठा राष्ट्रपति पूछेगा तो नीलम संजीव रेड्डी, छठा राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी। सातवां राष्ट्रपति पूछेगा तो ज्ञानी जैल सिंह, सातवां राष्ट्रपति पूछेगा तो ज्ञानी जैल सिंह। आर वेंकटरमन पूछेगा तो आठवां राष्ट्रपति पूछेगा तो आर वेंकटरमन आठवें राष्ट्रपति। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा पूछेगा तो नौवां राष्ट्रपति कौन? डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा नौवां राष्ट्रपति। दसवां राष्ट्रपति कौन? के आर नारायण, के आर नारायण दसवें राष्ट्रपति थे। एपीजे अब्दुल कलाम ग्यारहवें राष्ट्रपति थे। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल बारहवीं राष्ट्रपति थी। प्रणब मुखर्जी तेरहवें राष्ट्रपति थे। रामनाथ कोविंद चौदहवें राष्ट्रपति थे और द्रौपदी मुर्मू पंद्रहवीं राष्ट्रपति, याद रखिएगा। ठीक है, तो इस सवाल का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी याद रखेंगे। तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर करें, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे। निम्नलिखित में से किसे महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा हटाया जा सकता है? तो आप जानते हैं कि राष्ट्रपति को महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा हटाया जा सकता है, ऑप्शन नंबर डी।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय राष्ट्रपति को संसद के अवकाश के समय अध्यादेश जारी करने का अधिकार देता है? तो आप जानते हैं राष्ट्रपति को संसद के अवकाश के समय अध्यादेश जारी करने का अधिकार है अनुच्छेद 123 के तहत। आंसर हो जाएगा आर्टिकल 123 ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकते हैं अनुच्छेद 123 के तहत संसद के अवकाश के दौरान, ऑप्शन नंबर ए। तो क्लास को फटाफट शेयर कीजिएगा। जब राजीव गांधी ने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? आंसर करेंगे, जब राजीव गांधी ने भारत के प्रधानमंत्री की पद की शपथ ली उस समय राष्ट्रपति कौन थे? तो सही आंसर होगा ज्ञानी जैल सिंह। याद रखेंगे, राजीव गांधी ने जब प्रधानमंत्री पद की शपथ ली उस समय राष्ट्रपति कौन थे? ज्ञानी जैल सिंह। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, याद रखना है। ठीक है, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन केंद्रीय श्रम मंत्री भी रहे? तो कौन से ऐसे राष्ट्रपति है राष्ट्रपति हैं जो कि केंद्रीय श्रम मंत्री भी रह चुके थे, आपको बताना है। तो सही आंसर होगा वीवी गिरी। तो याद रखना है, भारत के राष्ट्रपतियों में से कौन केंद्रीय श्रम मंत्री भी रहे, तो वीवी गिरी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो क्लास को फटाफट शेयर कीजिए। राष्ट्रपति पद की अवधि से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? आपको बताना है राष्ट्रपति के पद की अवधि से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है। ऑप्शन ए, राष्ट्रपति के पद की अवधि पाँच वर्ष है, बिल्कुल सही। राष्ट्रपति को महाभियोग के द्वारा पद से हटाया जा सकता है, सही। राष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त होने से पूर्व लोकसभा अध्यक्ष लिखित त्यागपत्र दे सकता है। लोकसभा अध्यक्ष को त्यागपत्र नहीं देता है, आप जानते हैं, तो यही आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा राष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त होने से पूर्व उपराष्ट्रपति को त्यागपत्र देते हैं। किसे? उपराष्ट्रपति को। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देता है? उपराष्ट्रपति को। तो पूछेगा कौन सा सही नहीं है कथन, तो आप समझ गए कौन सा कथन नहीं है, सही नहीं है, ऑप्शन नंबर सी। बाकी ये सही है, ये भी सही है और ये भी सही है कि राष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त होने पर भी तब तक पद धारण कर सकता है जब तक उसका उत्तराधिकारी पद ग्रहण नहीं कर लेता है। तो ये तीनों आंसर एक, बी और सी, ए, बी और डी जो है तीनों स्टेटमेंट सही है, सी गलत है। सी में गलत क्या है? सी में गलत यही है कि यहाँ लिखा है कि अपना जो त्यागपत्र है लोकसभा अध्यक्ष को देता है, जो कि गलत है। आप जानते हैं कि राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है। ठीक है, तो आंसर ऑप्शन नंबर सी। तो सेशन को फटाफट शेयर कीजिए। तो इतना ही सवाल था, उम्मीद करेंगे आज का सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, तो आप लोग क्लास को सपोर्ट करेंगे, क्लास को लाइक और शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ किसी भी टॉपिक में या किसी भी प्रश्न में आपको डाउट होगा तो कमेंट करेंगे, किसी भी तरह का सजेशन देना होगा तो आप लोग कमेंट अवश्य कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में, आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय बीएसए, धन्यवाद।